नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने channel online and offline Gyan में। दोस्तों, central manufacturing technology institute CMTI, इसमें आप लोगों के लिए नौकरी आई है। पहले क्लियर कर दूं, इस नौकरी के लिए किसी भी प्रकार का एग्ज़ाम आप लोगों का नहीं होना, सिर्फ आप लोगों का इंटरव्यू होगा और इंटरव्यू के बेस पे आप लोगों को डिपार्टमेंट सिलेक्ट करेगा। डिपार्टमेंट ने किसी भी प्रकार की फ़ी नहीं मांगी है, किसी भी प्रकार का पैसा नहीं मांगा है। आपको बस एक बायोडेटा को फिल करना है जो इन्होंने अपनी जो है वेबसाइट पे डाल दिया है, वो फिल करके एक पर्टिकुलर डेट पर, एक पर्टिकुलर टाइम पर आप लोगों को इंटरव्यू देने जाना है। यह एक कॉन्ट्रैक्ट बेसिस की नौकरी है, परमानेंट मत समझना। जो बच्चे फ्रेशर हैं, आईटीआई की ट्रेड से हैं, लेकिन जिनके पास नॉलेज है वो पर्टिकुलर चीज़ की जो इन्होंने अभी दिखाई है, यहाँ पर मेंशन की है, तो आप इंटरव्यू के लिए जा सकते हैं। ये बेंगलोर में स्थित जगह पर आप लोगों का इंटरव्यू होगा, इसीलिए मैं रिकमेंड नहीं करूँगा अदर स्टेट वाले बच्चों को। जो बच्चे सेम एरियाज़ के हैं, सेम जगह के हैं या इसके आसपास के हैं, वो इंटरव्यू देने जाओ। अदर स्टेट को मैं रिकमेंड नहीं करूँगा कॉन्ट्रैक्ट बेसिस की नौकरी के लिए। वो भी जो सेम जगह के बच्चे हैं उनसे भी बोलूँगा, अगर बहुत ज़्यादा नीड है, आपके पास पैसों की कमी है, आपके पास खर्चा चलाने के लिए पैसे नहीं है, नौकरी मिल जाए थोड़े समय के लिए, आप पैसा इकट्ठा कर लो, वो बच्चे यहाँ पर जा सकते हैं। आशा करता हूँ मेरी जो बातें हैं उन पे विचार आप लोगों ने किया होगा। मैं सिर्फ आईटीआई पे फोकस करूँगा, दूसरी कैटेगरी पे मैं बिल्कुल फोकस यहाँ पर नहीं करूँगा। तो यहाँ पर ये जो यहाँ की चीज़ें हैं ध्यान रखना, ये डिज़ायरेबल है, ये कंपलसरी नहीं है। अगर आपके पास नहीं है तो भी जा सकते हैं, लेकिन है तो आप जानते हैं डिपार्टमेंट इस पर क्वेश्चन करेगा, तो प्रेफरेंस आप लोगों को मिल जाएगी। अब <coughs> जो इंटरव्यू बेस पे नौकरियां निकलती है, आप जानते हैं उसमें जो है कमी वैकेंसीज आती है। यहाँ पर पहले आप लोग देख सकते हैं प्रोजेक्ट असिस्टेंट वन की जो वैकेंसी है, इसमें जो है मशीनिस्ट, टर्नर और जो ग्राइंडर वाले बच्चे हैं, मशीनिस्ट ग्राइंडर, वो यहाँ पर जा सकते हैं। आपके पास नॉलेज होना चाहिए, जो आप लोगों की C N C turning machines होती है वो आपको चलाने आने चाहिए, आपसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। मिलिंग मशीन की नॉलेज होनी चाहिए, जॉब एंड टूल सेटिंग की नॉलेज होनी चाहिए, सी एन सी प्रोग्रामिंग की नॉलेज होनी चाहिए, part inspection and machine maintenance की नॉलेज होनी चाहिए। इसमें दो वैकेंसी है। दस तारीख को ट्यूसडे को आप लोगों का इंटरव्यू है, तो कोशिश करना कि सुबह आप लोग जल्दी पहुंच जाएं इंटरव्यू देने के लिए अगर जा रहे हैं तो। उसके बाद फिटर की वैकेंसी है, experience experience in machine tool और S P M building industry preferred, यानी कि इस कैटेगरी में एक्सपीरियंस है तो आपको प्रेफरेंस दी जाएगी। ध्यान रखना, आप लोगों को ऐसा नहीं है कि आप लोगों को रख लिया जाएगा, प्रेफरेंस दी जाएगी। फ्रेशर बच्चे भी इंटरव्यू देने जा सकते हैं, ये भी दस तारीख को इंटरव्यू है।
तो यानी आज आप लोगों की यहाँ पर जो है आठ तारीख हो गई, तो कल जो है आप लोगों का यहाँ पर एक दिन का समय है, उसके बाद परसों आप लोगों का यहाँ पर इंटरव्यू हो जाएगा। ये प्रोजेक्ट बेसिस की वैकेंसी है तो डिपार्टमेंट आपको कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे रखेगा, एक या दो साल के, बाकी डिपार्टमेंट पे डिपेंड करता है। इसीलिए मैंने बोला जिसको बहुत ज़्यादा नीड है, जिसको बहुत ज़्यादा ज़रूरत है वही यहाँ पर जाएँ, बाकी अपना समय व्यर्थ आप लोग यहाँ पे जाके मत करना। तीस नौ दो हज़ार तेईस के बेस पे आप लोगों की एज कैलकुलेट की जा रही है, यानी इस डेट पे आपकी एज जो जो दी है यहाँ पर उसी की अकॉर्डिंग होनी चाहिए। जैसे आईटीआई वालों की मैक्सिमम पच्चीस साल दी है, मिनिमम अठारह साल दी है, तो जो डेट दे रखी है उस पर पच्चीस से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए और अट्ठारह से कम नहीं होना चाहिए। रिलैक्सेशन ये सब यहाँ पे नहीं मिलता, ठीक है। तो आप लोग ये मत विश्वास करना कि बहुत ज़्यादा रिलैक्सेशन मिल जाएगा, आप इंटरव्यू देंगे तो आप लोगों को वहाँ पे पता चल जाएगा, ठीक है। मैं ज़्यादा एज वालों को रिकमेंड करूँगा भी नहीं कि यहाँ पर जाके जो है नौकरी करें, लेकिन ध्यान रखना जो आप लोगों के मार्क्स का क्राइटेरिया है वो आप लोगों का देख सकते हैं। जो प्रथम श्रेणी के हैं साठ परसेंट से ऊपर आपके मार्क्स होने चाहिए, आई जो भी क्राइटेरिया इन्होंने मांगा है उसमें, तब जाके आप इंटरव्यू देने यहाँ पर जा सकते हैं। तो अभी मैं फॉर्म भी दिखा दूंगा, ये कॉन्टैक्ट नंबर दे रखा है, कल का आपके पास समय है, अगर कॉल करके कुछ पूछना है तो इनसे पूछ सकते हैं। प्रॉपर एड्रेस की बात करें तो यहाँ पर एड्रेस है, सुबह नौ बजे आपको जाने के लिए बोल रहे हैं। तो बेंगलोर में ही आपका इंटरव्यू होगा। उसके बाद जो है ये इनकी Official website है, अभी दिखा दूंगा। ये इनका फॉर्म है बायोडेटा वाला, इसे आप लोग फिल कर लेना। जो जो बच्चा जा रहा है एक बार कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता देना, लेकिन रिक्वेस्ट है अदर स्टेट से जाने की ज़रूरत नहीं है। आप लोगों का समय बहुत ज़्यादा व्यर्थ होगा यहाँ पर, क्योंकि ऐसे डिपार्टमेंट में बहुत ज़्यादा आप लोगों से प्रोजेक्ट बेसिस पे काम करवाया जाता है, तो इस चीज़ का आप लोगों को ध्यान रखना पड़ेगा, ठीक है। आशा करता हूँ मेरी बातों को आप लोग समझे होंगे। ये इनकी Official website थोड़ी सी लैग कर रही है, तो Official website का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आप प्लीज़ इस वेबसाइट पे जाके विजिट करके जो भी इन्फॉर्मेशन निकालनी हो आप यहाँ से निकाल लेना। इनका फॉर्म भी आपको Official website पे दिखेगा जो मैंने दिखाया है, और जो एडवर्टाइजमेंट समझाया है वो आपको यहाँ पर मिलेगा। कभी-कभी ऐसे नौकरी भी बच्चे डिमांड करते हैं तो उस पर भी कभी-कभी फोकस करना पड़ता है। गवर्नमेंट की तो आप लोगों के लिए लेकर आते ही रहते हैं, तो कभी-कभी ऐसे डिपार्टमेंट पे ऐसे बच्चों को भी नौकरी की ज़रूरत होती है जो चाहते हैं कि हमें थोड़ा सा पैसा कहीं से मिल जाए। आशा करता हूँ मेरी बातों को आप लोग समझे होंगे। इसके बाद अगर आपके माइंड में कोई सवाल आता है तो कमेंट बॉक्स में मेंशन कीजिए, Telegram पर भी आप लोग जुड़ सकते हैं। धन्यवाद। जो भी इंपॉर्टेंट लिंक्स है वो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे।